बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण और भद्दी टिप्पणी जो Supriya Shrinate ने की है, Congress पार्टी के ही कुछ लोगों ने, कुछ ऐसे लोगों ने ऐसी भद्दी टिप्पणी उसमें और करी है, उसके संदर्भ में आपका क्या कहना है? ये देवभूमि हिमाचल की अस्मिता, मंडी की अस्मिता के शान के खिलाफ जिस प्रकार की टिप्पणी उनने की है, Congress पार्टी की आदत बन चुकी है इस प्रकार से महिलाओं का अपमान करना, मातृशक्ति का अपमान करना और बार बार इस प्रकार की बातें कह करके उनकी आदत को ठीक करने की मैं समझता हूं आज की तारीख में आवश्यकता है। बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण और भद्दी टिप्पणी जो Supriya Shrinate ने की है, इसके हम कड़े शब्दों में आलोचना करते हैं, निंदा करते हैं। और उनको ये मालूम नहीं है कि हिमाचल देवभूमि के नाम से जाना जाता है और देवभूमि हिमाचल प्रदेश में जहां मंडी की अगर बात आती है, मंडी को छोटी काशी कहा जाता है। 300 से ज्यादा मंदिर वहां पर, जहां लोग श्रद्धा और आस्था के साथ उन मंदिरों में जाते हैं, उस भूमि के बारे में इस प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल करना, मैं समझता हूं ये बहुत बड़ी उनने गलती की है। और उसके बाद मुझे हैरानी इस बात को लेकर के कि ये मेरा अकाउंट नहीं था, मेरा ये तो पैरोडी अकाउंट था और उसमें किसी ने इस प्रकार से किया है, लेकिन हैंडल कौन कर रहा है उसको? उनके खिलाफ क्या मामला दर्ज किया क्या? कंप्लेंट उनको करनी चाहिए, उनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। ये देवभूमि हिमाचल की अस्मिता, मंडी की अस्मिता के शान के खिलाफ जिस प्रकार की टिप्पणी उनने की है, और दुख तो इस बात का है कि एक महिला ने, स्वयं महिला होकर के उसने टिप्पणी की है और उस टिप्पणी पर बाद में खेद व्यक्त करते हुए अपनी बात तो का तो रास्ता निकालने की कोशिश कर रही है, लेकिन Congress पार्टी के ही कुछ लोगों ने, कुछ ऐसे लोगों ने ऐसी भद्दी टिप्पणी उसमें और करी है, उसके संदर्भ में आपका क्या कहना है? इस प्रकार से नहीं सहन किया जा सकता है और जो भी किया है ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और भारतीय जनता पार्टी इस सारे मामले को लेकर के हम लीगली भी एग्जामिन कर रहे हैं इसको, इसमें मामला दर्ज करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। और उसके साथ साथ में दूसरा विषय हम इस बात को लेकर के कि जो भद्दी टिप्पणी की है, सार्वजनिक रूप से तो उनने माफी मांगी है, बोला है उनने, लेकिन इतना ही पर्याप्त नहीं है। ये Congress पार्टी की आदत बन चुकी है इस प्रकार से महिलाओं का अपमान करना, मातृशक्ति का अपमान करना और बार बार इस प्रकार की बातें कह करके उनकी आदत को ठीक करने की मैं समझता हूं आज की तारीख में आवश्यकता है। और पूरा हिमाचल, पूरा मंडी इस वक्त जो है बहुत आक्रोश में है, रोष में है और निश्चित रूप से इसका आने वाले समय में लोकसभा के चुनाव में उनको खामियाजा भुगतना ही पड़ेगा। मंडी में तो भुगतना ही पड़ेगा, लेकिन पूरे और हमें हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल के अलावा दूसरे स्थानों पर भी इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।